प्राइज रेंज में आपको बताऊंगा इन दोनों में से कौन सा ओन सीरीज के फोन आपको खरिदना चाहिए दोस्तो दोनों फोन सेम प्राइस रेंज में आते हैं तो दोस्तो पहले बात करते हैं और नेक्ष्ट के बारे में तो दोस्तो ये फोन थोड़ा ओल हो चुका है इस फोन में आपको 5.5 इंच का TFT पैनल वाला फूल HD डिस्पले मिलता है फोन में एक्जिनोस का 7870 अक्टाको पोजेसर के साथ 3GB RAM और 14GB का इस्टोज मिलता है कैमरा की बात करें तो 13MP रियार और 8MP फ्रॉंट कैमरा मिलता है दोनों कैमरा का एपरचर है F1.9 का फूल मेटल बॉड़ी से बना हुआ इस फोन में डूल सीम प्लास MicroSD का स्लोट मिलता है और आप 256GB तक MicroSD कार्ड लगा भी सकते है अब बात करते हैं दोस्तों बैटरी की तो दोस्तों इस फोन में आपको 3300MH का बैटरी मिलता है और फोन में आपको कुछ बेसिक सेंसर का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और Fingerprint Scanner का सपोर्ट भी इस फोन में मौजूद है और ये फोन फिलाल रान कर रहा है Android Nogat के उपर अब दोस्तों इस फोन की प्राइस की बात करें तो इस फोन का प्राइस है 12,999 रुपई अब दोस्तों बात करता है नया लांच हुआ On7 Prime की तो दोस्तों इस फोन में आपको OnDex की तरह 5.5 इंच का TFT पैनल वाला Full HD डिस्पले देखने को मिलेगा पोसेसर भी इस फोन में सेम मिलेगा एक जीनोस का 7870 का और ये फोन दो भीडेट में आता है 3GB RAM और 32GB स्टोरेज और 4GB RAM और 400GB स्टोरेज कैमरा की बात करें तो इस फोन में आपको बोथ साइड 13MP कैमरा मिलता है जिसका एपर्चर है 1.9 का ये फोन भी Dual SIM प्लास MicroSD कार्ड स्लोट के साथ आता है फोन रन कर रहा है Android Noguard 7.1.1 के उपर इस फोन में OnNext की तरह कुछ बेसिक सेंसर का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा और finger finish करने का सपोर्ट भी इस फोन में मौजूद है बैटरी है इस फोन में 3300MHz की अब प्राइस की बात करें तो इस फोन का 3GB और 32GB का प्राइस है 12,999 रुपए और 4GB और 14GB का प्राइस है 14,999 रुपए अब बात करते हैं final conclusion के उपर तो कौन सा फोन आपके लिए best होगा तो दोस्तो दोनो फोन लगबग similar है अगर दोस्तो आप selfie lover है तो आप On7 Prime को चूज कीजिए नहीं तो आपको On7 Prime की 3GB और 32GB की प्राइस में और next का 3GB और 34GB variant मिल रहा है तो इस्टोरेज डबल हो मिलता है तो बाकि सब कुछ दोस्तो सेम है कुछ डिफायंस नहीं है दोस्तो दोनो फोन looking के मामल में सेम है आपको सिफ decide करना है कि आपको इस्टोरेज जदा चाहिए या फिर अच्छा selfie camera वाला फोन चाहिए दोस्तो दोनो फोन बढ़िया है On7 Prime में कुछ नया फीचर जैसे Samsung Mall का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा उस फोन को future में audio update भी मिलने वाला है तो दोस्तो ये कुछ-कुछ फरक आपको देखने को मिल जाएगा बाकी all are same तो दोस्तो इस वीडियो में पस इतना ही आसा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए सेर भी कीजिए और साथ में हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकूल न भूले थैंक्यू सो मच फर वाचिंग